हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD Job में। सैनिक स्कूल से शिक्षक भर्ती का एक नया एडवर्टीजमेंट आया है, जहां PGT post graduate teacher and TGT trained graduate teachers की vacancy है। कंप्यूटर टीचर की भी जो है vacancy आई है, साथ में नॉन टीचिंग स्टाफ की भी जो है कई vacancy है, जैसे एलडीसी है, लैब असिस्टेंट है और मैट्रॉन की vacancy है। तो नोटिफिकेशन में सारी चीज़ें हम चेक करेंगे। सबसे बड़ी बात यहाँ पर आप लोगों को वेतन के साथ में free food, रेजिडेंस यानी कि आवास की सुविधा भी आप लोगों को यहाँ पर दी जाती है। एज की अगर हम बात करें तो 21 से लेकर 40 वर्ष तक के कैंडिडेट बिल्कुल एलिजिबल रहेंगे। बाकी और भी पोस्ट हैं जहां अलग-अलग एज जो है बताई गई है। अप्लाई सभी राज्यों के कैंडिडेट बिल्कुल कर सकते हैं। चलिए देख लेते हैं सबसे पहले पीजीटी और टीजीटी में कौन-कौन से सब्जेक्ट की vacancy है। इसके अलावा जो है नॉन टीचिंग स्टाफ में vacancy किस पोस्ट की आई है। मेन वेबसाइट पर जाकर सारी चीजें हम चेक करने वाले हैं। सैनिक स्कूल गोलपारा से ये vacancy है। यहाँ पर vacancy सेक्शन आपको नजर आएगा, इस पर आप लोग जो है क्लिक करेंगे तो सबसे पहले जो है एकेडमिक स्टाफ की जो vacancy है, जिसमें पीजीटी मैथमेटिक्स की vacancy, टीजीटी में इंग्लिश और सोशल साइंस की vacancy, कंप्यूटर टीचर या ट्रेनर की vacancy है, क्राफ्ट एंड वर्कशॉप इंस्ट्रक्टर की vacancy है, band master, lab assistant, physical education teachers की vacancy है। और उसके बाद जो है LDC lower division clerk, horse riding instructor, mess manager, matron की vacancy है। तो यहाँ पर अनरिजर्व कैटेगरी की जो है एक एक vacancy यहाँ पर आई हुई है। दूसरी हम बात करें गेम्स टीचर्स में, तो गेम में आप देखें फुटबॉल कोच मेल और फीमेल दोनों की एक एक पोस्ट है। Volleyball coach, basketball, archery, skating, karate, drama, music and dance, ये भी कुछ vacancy यहाँ से ही निकाली गई है। अब देख लेते हैं कि क्वालिफिकेशन वगैरह क्या यहाँ पर मांगी गई है। तो सैनिक स्कूल गोलपारा कहाँ है? आसाम स्टेट में है। last date इन्होंने बताई है सबसे पहले, last date for receipt of application at Sainik School Goalpara on 12 March 2024, 12 March 2024 last date रहेगी। क्वालिफिकेशन की हम बात करें तो पीजीटी मैथमेटिक्स के लिए अगर आप अप्लाई करेंगे अनरिजर्व कैटेगरी कोई भी अप्लाई कर सकते हैं। मास्टर डिग्री यहाँ पर मांगी गई है और साथ में बीएड आपका होना चाहिए। यहाँ पर ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन में भी जो है 50% मार्क्स आपके कहे गए हैं। मैथ्स के लिए एमएससी, एमएससी एड अगर आपने किया है regional college of education NCERT से और 50% मार्क्स आपके ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन में रहे हैं तो भी आप यहाँ पर एलिजिबल हो जाते हैं। उम्र यहाँ पर पीजीटी के लिए 21 से 40 वर्ष है।
SALARY जो है आप देखें thirty five thousand per month salary आप लोगों को यहाँ पर, साथ में एकोमोडेशन एंड मेस, यानी कि आपको फ्री फूड एंड रहने की सुविधा, आवास जो है वो बिल्कुल फ्री है। तो वेतन के साथ में जब ये सारी सुविधाएं आपको दी जाती हैं तो काफी जो है आप लोगों के लिए आसान भी हो जाता है। दूर के कैंडिडेट यानी बाहरी राज्य के जो कैंडिडेट अगर जाना चाहते हैं बिल्कुल जा सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर खाने की रहने की कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। अभी जो है सी टेट या एस टेट जो है इन्होंने नहीं कहा है कंपलसरी। बाकी ऐसे कैंडिडेट जिनको दो या तीन साल का अनुभव है या सी टेट या एस टेट क्वालिफाई है तो इनको प्रेफरेंस मिलेगी। टीजीटी इंग्लिश के लिए एक vacancy है जिसमें ग्रेजुएशन साथ में बीएड आपके पास होना चाहिए। ग्रेजुएशन में 50% मार्क्स कहे गए हैं, या फिर चार साल का बीए बीएड है अगर आपका इंग्लिश से 50% मार्क्स आपकी ग्रेजुएशन लेवल में है तो बिल्कुल अप्लाई आप कर सकते हैं। टीजीटी के लिए आप देखें एज जो है 21 से 35 वर्ष है और SALARY यहाँ पर 30,000 है टीजीटी इंग्लिश की, और बाकी जो है free food and residence की सुविधा तो आपको दी ही जा रही है। तो ये ज़रूरी क्वालिफिकेशन ये आपके पास होनी ही चाहिए। बाकी ऐसे कैंडिडेट को प्राथमिकता दी जाएगी जिनके पास जो है एक्स्ट्रा क्वालिटी हो, जैसे गेम्स स्पोर्ट्स में एक्टिविटी इनकी रही हो, आपके पास सर्टिफिकेट हो कोई, या फिर कंप्यूटर का कोई सर्टिफिकेट हो, ठीक है, म्यूजिक पब्लिक स्पीकिंग में हो, या दो तीन साल का अनुभव हो इंग्लिश मीडियम में पढ़ाने का, या फिर सी टेट या एस टेट क्वालिफाई हो, ये एक्स्ट्रा में है, अगर नहीं भी है तो भी अप्लाई आप कर सकते हैं। टीजीटी सोशल साइंस के लिए भी यही रहेगा क्वालिफिकेशन। बस थोड़ा सा यहाँ पर देखें, ग्रेजुएशन में दो सब्जेक्ट आपके history, political science, economics, sociology और geography. तो यहाँ पर जो है काफी अच्छा है ऐसे कैंडिडेट के लिए, क्योंकि आप देखते हैं केंद्रीय विद्यालय में आप देखें, आर्मी पब्लिक स्कूल में देखें, डीपीएस में देखें, तो वो ये लिख देते हैं कि हिस्ट्री या geography में तो एक पढ़ा होना ही चाहिए ग्रेजुएशन लेवल में। ऐसे में कैंडिडेट जब ये दो सब्जेक्ट में से कोई भी एक सब्जेक्ट नहीं पढ़े होते हैं तो प्रॉब्लम रहती है और अप्लाई भी करना चाहते हैं। यहाँ पर जो है आपके दो सब्जेक्ट, हिस्ट्री या polity, ठीक है, या फिर इकोनॉमिक्स, सोशियोलॉजी या geography, ठीक है, ये पॉलिटिकल साइंस है, तो इनमें से कोई दो सब्जेक्ट।
नेक्स्ट देखिए कंप्यूटर टीचर एंड ट्रेनर के लिए जो vacancy है बीएससी कंप्यूटर साइंस बीसीए या फिर bachelor of information technology additional certificate in drone technology artificial intelligence with 50 percent marks या फिर आप ग्रेजुएशन डिग्री आपके पास है, तीन साल का डिप्लोमा है कंप्यूटर इंजीनियरिंग का या आईटी में, काफ़ी ऑप्शन रहते हैं कंप्यूटर टीचर के लिए। तो सैलरी आप देखें, इसकी भी अलग है 21 से 35 वर्ष तक के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, बीस हज़ार पर मंथ सैलरी है, बाकी जो है एकोमोडेशन एंड मेस ये आपका फ्री रहेगा। क्राफ्ट एंड वर्कशॉप इंस्ट्रक्टर के लिए क्वालिफिकेशन देखें क्या कहा है, मैट्रिकुलेशन या इसके इक्विवेलेंट, ज़्यादा नहीं मांगा गया है क्वालिफिकेशन में। और लेकिन दो साल का जो है trade certificate from a recognised industrial training centre आपके पास होना चाहिए और आपको जो है इंग्लिश मीडियम में पढ़ाना आना चाहिए। ट्वेंटी फाइव थाउज़ेंड यहाँ पर सैलरी है। एज आप देखें 18 से लेकर 50 ईयर तक के कैंडिडेट यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। बैंड मास्टर की है तो यहाँ बैंड मास्टर में जो है आप लोगों के पास ट्रेनिंग होनी चाहिए। 18 से 50 वर्ष उम्र है 25,000 तो सैलरी है। लैब असिस्टेंट की देखें ट्वेल्थ साइंस स्ट्रीम से किसी भी कैंडिडेट ने किया है तो बिल्कुल यहाँ पर आप लोग 14,000 पर मंथ सैलरी है free food and रेजिडेंस के साथ में। 18 से 50 ईयर तक के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने ग्रेजुएशन की डिग्री जिनके पास है, लैब असिस्टेंट में काम करने का अनुभव है और इंग्लिश कम्युनिकेशन ज़्यादा सही है तो लैब असिस्टेंट के लिए और भी अच्छा रहता है। बाकी केवल ट्वेल्थ साइंस स्ट्रीम से हैं तो भी आप एलिजिबल हैं। उसके बाद जो है मैट्रॉन फीमेल की है तो जिसमें क्वालिफिकेशन कंपलसरी है फ़िज़िकल एजुकेशन में डिप्लोमा और speak and understand Assamese Hindi and English, ये तीनों लैंग्वेज जो है आपको समझ आनी चाहिए, आपको बोलना भी आना चाहिए क्योंकि आसाम में जाकर ही जो है आप लोग job करेंगे। सेवनटीन थाउज़ेंड आपकी सैलरी रहेगी। एलडीसी के लिए मैट्रिकुलेशन टाइपिंग स्पीड जो है वो आपकी 40 वर्ड पर मिनट और कंप्यूटर में जो है आप लोगों का एमएस ऑफ़िस में वर्क करने का अनुभव होना चाहिए। ट्वेंटी वन थाउज़ेंड सैलरी रहेगी। मेट्रॉन की जो vacancy है ओबीसी एंड अनरिजर्व कैटेगरी की, जिसमें ट्वेल्थ मांगा गया है, बाकी जो है तीन भाषाएँ ये बोलनी आनी चाहिए, चौदह हज़ार यहाँ पर सैलरी रहेगी। इन सभी के लिए जो है 21 से 50 वर्ष तक के कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। हॉर्स राइडिंग की है, मैस मैनेजर की। दूसरी जो vacancy थी, इसमें क्वालिफिकेशन कहा गया है जो गेम्स के लिए थी, जिसमें मैंने आपको बताया football, volleyball, basketball, archery, skating, karate, drama, music, dance, इनके लिए इन्होंने कहा है क्वालिफिकेशन।
आपके पास जो है कोच का जो है minimum A I F F D licence coach आपके पास होना जरूरी है, ये इन्होंने कहा है। मैक्सिमम एज जो है thirty five year, fifteen thousand per month salary, ठीक है। मेल और फीमेल दोनों के लिए एक एक पोस्ट है। इसी तरीके से बाकी गेम्स की रहेगी, ठीक है। अब अप्लाई कैसे करेंगे, कैसे सिलेक्शन होगा, चलिए ये देख लेते हैं। सिलेक्शन प्रोसीजर जो है सभी के लिए अलग-अलग बताया है। पीजीटी मैथ्स के लिए, TGT English, computer teacher trainer, band master, craft and workshop instructor, lab assistant और फिजिकल एजुकेशन टीचर की, मैथ्स मैनेजर की। सबसे पहले रिटन test होगा, फिर आपका डेमो या फिर स्किल test होगा और नेक्स्ट इंटरव्यू रहेगा, ठीक है। उसके बाद एलडीसी या मैट्रॉन या, अ, वार्ड बॉय के लिए रिटन test और प्रोफिशिएंसी test ये रहेगा। सिलेक्शन हॉर्स राइडिंग इंस्ट्रक्टर के लिए स्किल test एंड इंटरव्यू रहेगा। उसके बाद जो है इंटरव्यू की date जो है आप लोगों को ईमेल के माध्यम से बताई जाएगी। अब कैसे अप्लाई करना है ये आप देखें। सबसे पहले आप लोगों को डिमांड ड्राफ्ट बनवाना है फाइव हंड्रेड रुपीज का, बिल्कुल सोच समझ के बनवाइएगा। किस नाम से बनवाना है? प्रिंसिपल सैनिक स्कूल गोलपारा, इस नाम से बनवाना है। State Bank of India, Mornoi, code number nine one four eight, ठीक है। एनवेलप के ऊपर जो आप लोगों को लिखना है application for the post of, जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं यहाँ लिखेंगे। पोस्टल एड्रेस जो है आप लोगों का क्या रहेगा, तो पोस्टल एड्रेस में लिखेंगे the principal Sainik school Goalpara, post office, Rajpara, district Goalpara, Assam seven eight three one double three. तो मेन वेबसाइट पर आना है आप लोगों को, सैनिक स्कूल गोलपारा। दोबारा से आप देख लें, vacancy सेक्शन पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप लोगों के सामने एकेडमिक, अ, जो स्टाफ की vacancy है ऊपर आप लोगों को क्लिक करना होगा। उसके बाद जो है यहाँ पर coach, drama, music, dance teacher की जो vacancy उसके लिए यहाँ पर क्लिक करना होगा। कॉन्ट्रैक्ट बेस पर ये vacancy है फिलहाल, लेकिन काफ़ी अच्छा रहता है सैनिक स्कूल का जो आपका पढ़ाने का अगर अनुभव आप लेते हैं तो सैलरी के साथ में आप लोगों को फ्यूचर में बहुत ज़्यादा काम आएगा और एक साल आप अच्छा काम करते हैं तो ये आपको आगे भी जो है आपकी पोस्ट को रिन्यू कर देते हैं। तो जो भी कैंडिडेट को समझ में आ रहा है, फाइव हंड्रेड रुपीज़ आपके यहाँ पर लगने वाले हैं अगर आप अप्लाई करते हैं। तो आप देख लें, अगर आपका सब्जेक्ट है और आप जाना चाहते हैं तो बिल्कुल आपको जाना चाहिए। बहुत मुश्किल में जो है vacancy जैसे निकलती है तो बहुत मुश्किल में स्टूडेंट्स का सिलेक्शन होता है। आप सभी जानते हैं आज के टाइम में job पाना बहुत बड़ा काम है और बहुत मुश्किल भरा काम भी है। तो बिल्कुल फ्री ना रहें, एक भी साल अगर आप फ्री रहते हैं तो वो आपके ऊपर ही जो है बहुत ज़्यादा बर्डन हो जाता है हर तरीके से। आप स्टूडेंट हैं तो भी आप अगर कॉन्ट्रैक्ट बेस पर vacancy आती है पढ़ाएं, बिल्कुल पढ़ाएं, इससे कि आप लोगों का जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो भी बढ़ता रहता है। Thank you.